हेलो स्टूडेंट, हम लोग bridgecourse के सेकेंड लेक्चर्स में एक्सप्लेन करेंगे मैटर्स के बारे में। प्रीवियस लेक्चर्स में हमने डिस्कस किया था साइंस के बारे में और उसके ब्रांचेस के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इस लेक्चर्स में हम लोग डिस्कस करेंगे कि मैटर क्या होते हैं। देखिए, हमारे अगल-बगल जितने भी आप सब्सटेंस देखते हैं, ठीक है, अगर आप उनमें मास देखते हैं कि अगर उनमें मास है, ठीक है, उनका अपना मास है और वो स्पेस एक्वायर करते हैं, यानी वो क्या लेते हैं, वो स्पेस एक्वायर करते हैं यानी ऑक्यूपाइड करते हैं, तो आप उनको क्या बोल सकते हैं, आप उनको बोल सकते हैं कि वो मैटर है, ठीक है। यानी मैटर को अगर आपको पहचानना है तो आपको वहाँ पे ये मास देखना होगा और उनमें ये देखना होगा कि क्या आप उसको रखते हैं तो क्या वो स्पेस एक्वायर करते हैं। अगर वो ऐसा करते हैं तो हम उसको क्या बोलते हैं, मैटर बोलते हैं। जैसे एग्जाम्पल्स के लिए आप देखिए, ठीक है, आप अपने बुक्स को ले लीजिए, तो अगर आप अपने बुक्स का वेट करते हैं तो उसका कुछ मास मिलता है, ठीक है, और बुक्स को आप कहीं भी रखते हैं तो वो स्पेस एक्वायर करता है, तो क्या हम बुक्स को क्या बोलेंगे, मैटर बोलेंगे। तो बिल्कुल बुक्स जो है वो हमारा मैटर है। इसके अलावा आपके अगल-बगल जितने भी सब्सटेंस हैं सबको आप देख सकते हैं। जैसे आपके पास टेबल है, तो क्या टेबल मैटर है? तो आपको मैटर को पहचानने के लिए इसमें क्या-क्या देखना है, एक तो मास देखना है और एक आप क्या कर सकते हैं, उसमें देख सकते हैं कि क्या वो स्पेस ऑक्यूपाइड करता है। तो जितने भी सब्सटेंस आपके अगल-बगल हैं, जितने भी, अ, चीज़ें आपके अगल-बगल हैं, उनमें आप ये मास को देख लीजिए और उनमें ये देख लीजिए कि स्पेस एक्वायर करते हैं तो वो आपको मैटर कहलाएँगे। अब देखिए, हम बात करने जा रहे हैं स्टेट्स ऑफ मैटर्स की, ठीक है। तो अगर हम स्टेट्स की बात करते हैं कि मैटर के कितने स्टेट्स होते हैं, तो देखिए स्टेट्स का मतलब होता है कि वो कितने तरीके से एग्जिस्ट करते हैं। तो यहाँ पे हम क्या देखते हैं कि जितने भी हमारे नोन मैटर हैं, जितने भी मैटर्स हैं, उसको अगर आप कैटेगराइज करते हैं स्टेट के बेसिस पे, तो आप क्या देखते हैं कि वो आपको क्या-क्या होते हैं, तो वो सॉलिड होते हैं, ठीक है, वो आपके लिक्विड हो सकते हैं और वो आपके गैस हो सकते हैं, ठीक है। यानी यहाँ पे आप स्टेट के बेसिस पे जो हमारे मैटर हैं उनको हम लोग थ्री पार्ट्स में क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं। और देखिए एक फोर्थ पार्ट भी है, एक फोर्थ स्टेट भी होता है जो हमारे सिलेबस में नहीं है, जिसको हम लोग बोलते हैं प्लाज्मा, ठीक है। तो इतने स्टेट में कोई मैटर क्या करता है, एग्जिस्ट करता है। जैसे देखिए अगर आप वाटर की बात करते हैं, ठीक है, तो हमारे पास वाटर है, तो क्या वाटर मैटर होगा? तो देखिए अगर हम वाटर को बोलेंगे कि वाटर मैटर है या नहीं है, तो इसमें हमको इसके मास को देखना पड़ेगा, ठीक है। तो बिल्कुल वाटर में मास होता है, और जब वाटर रखते हैं तो ये क्या करता है, तो ये स्पेस एक्वायर करता है, यानी ये स्पेस ऑक्यूपाइड करता है। तो क्या अब हम बोल सकते हैं क्या कि वाटर मैटर है? तो बिल्कुल वाटर हमारा मैटर हुआ क्योंकि ये इसमें मास है और ये स्पेस एक्वायर करता है। अब देखिए वाटर का आप क्या बना सकते हैं, वाटर का आप आइस भी बना सकते हैं, ठीक है। वाटर जब लिक्विड फॉर्म में होता है तो हम उसको ऐसे वाटर बोलते हैं, ठीक है। और थर्ड पार्ट अगर हम देखें तो हम इसका वाटर वेपर भी बना सकते हैं, ठीक है, वाटर वेपर बना सकते हैं। तो आप देख पा रहे हैं कि वाटर जो है इसके अलग-अलग आपका स्टेट है, कहीं ये सॉलिड में है, कहीं ये लिक्विड में है और कहीं ये गैस के फॉर्म में है। यानी कोई भी सब्सटेंस है, यानी कोई भी मैटर है, तो वो तीन स्टेट में एग्जिस्ट करता है। Ice, water, sorry solid, ice जो हो गया सॉलिड हो गया, वाटर जो हो गया यहाँ पे लिक्विड हो गया, और ये वेपर जो हो गया वो गैस हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से हम यहाँ पे बोल सकते हैं कि जो मैटर होते हैं इन मैटर के थ्री स्टेट होते हैं। एक तो है सॉलिड, ठीक है जी, एक है लिक्विड और एक है हमारा गैस, ठीक है। और यहाँ पे हम लोग प्लाज्मा को भी डील कर लेंगे, प्लाज्मा भी एक स्टेट होता है। तो अब देखिए होता क्या है, अगर हम सॉलिड लिक्विड की बात करते हैं तो देखिए जो हमारा सॉलिड लिक्विड होता है, इस सॉलिड लिक्विड को हम लोग एक दूसरे में कन्वर्ट भी करते हैं। जैसे हमारा ये सॉलिड हो गया, ये लिक्विड हो गया, ये गैस हो गया और ये हमारा प्लाज्मा हो गया। तो देखिए अगर हम चाहें तो यहाँ पे क्या कर सकते हैं कि जो सॉलिड है इसको हम लोग क्या करते हैं, लिक्विड में बदल सकते हैं, ठीक है। तो देखिए सॉलिड को जब आप लिक्विड में बदलते हैं तो इस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं मेल्टिंग, ठीक है। इस प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं, मेल्टिंग।
उसी तरीके से जब लिक्विड को आप गैस में बदलते हैं, ठीक है, तो इस प्रोसेस को हम बोलते हैं, इस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं वेपोराइजेशन, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग वेपोराइजेशन का नाम देते हैं यहाँ पे, ठीक है। या आप इसको बॉइलिंग पॉइंट भी बोल सकते हैं, लेकिन बॉइलिंग पॉइंट के लिए हम लोग कुछ खास डेफिनेशंस की बात करते हैं, तो हम यहाँ पे वेपोराइजेशंस की बात कर लेते हैं कि यहाँ पे ये वेपोराइजेशन हम लोग इसको बोलते हैं। उसी तरीके से अगर आपको क्या है, गैस को देखिए, यहाँ पे अगर आप गैस को आयंस में बदल देते हैं, आयोनाइज कर देते हैं, तो जो स्टेट मिलता है उसको हम लोग बोलते हैं प्लाज्मा। तो यहाँ पे अगर आप इसका आयोनाइजेशन कर दें, आयोनाइजेशन का मतलब होता है आप उनको आयंस में ब्रेक कर दें, ठीक है। तो इस प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं, इस प्रोसेस को आयोनाइजेशन में हम लोग आयंस में बदल देते हैं और जो स्टेट मिलता है उसको हम लोग प्लाज्मा बोलते हैं। तो देखिए, जब आप इधर से जा रहे हैं तो सभी में आपको हीट देना पड़ेगा, यानी इसको भी हीट देना पड़ेगा, इसको भी हीट देना पड़ेगा, इसको भी हीट देना पड़ेगा। लेकिन जब आप उल्टा लौटते हैं, प्लाज्मा को अगर आपको किस में बदलना होगा, गैस में बदलना होगा, तो इसको बोलते हैं डी आयोनाइजेशन, यानी जो आप पहले कर रहे थे अब उसका उल्टा प्रोसेस करना होगा, और वैसे करने के लिए अब इसको क्या करना पड़ेगा, कूल करना पड़ेगा, ठंडा करना पड़ेगा। उसी तरीके से आप क्या कर सकते हैं, गैस को किस में बदल सकते हैं, लिक्विड में बदल सकते हैं, और इस प्रोसेस को हम बोलते हैं कंडेंसेशन, ठीक है। और इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, तो इसके लिए हमें इनको ठंडा करना पड़ेगा। तो यहाँ पे हमें टेम्परेचर को यहाँ से डिक्रीज करना पड़ता है, हीट को निकालना पड़ता है। और उसी तरीके से अगर आपको लिक्विड को सॉलिड में बदलना है तो सॉलिड में बदलने के लिए हमको इसको भी क्या करना पड़ता है, तो ठंडा करना पड़ता है, जिसको हम लोग बोलते हैं फ्रीजिंग, ठीक है। तो ये कुछ प्रोसेस हैं, ठीक है, जिसके थ्रू हम लोग एक स्टेट को दूसरे स्टेट में कन्वर्ट करते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पे अगर हम बात करें कि जो हमारा सॉलिड है, जो हमारा लिक्विड है, ठीक है, जो हमारा गैस है, इनके कुछ प्रॉपर्टीज होते हैं, ठीक है। तो वो प्रॉपर्टीज क्या होते हैं, तो देखिए कि जितने भी आप सॉलिड देखिएगा, इनका वॉल्यूम और इनका जो शेप होता है वो आपका डेफिनिट होता है, ठीक है। जबकि अगर आप लिक्विड की बात करते हैं तो इनका वॉल्यूम तो डेफिनिट होता है, ठीक है, लेकिन जो शेप होता है वो डेफिनिट नहीं होता है, नॉट डेफिनिट, ठीक है। तो ये चीज़ को ध्यान में रखिएगा, ये आपको डेफिनिट नहीं होता है। गैस के केस में अगर हम बात करेंगे तो इनका वॉल्यूम और प्लस शेप दोनों के दोनों डेफिनिट नहीं होते हैं। तो ये इनके प्रॉपर्टीज हैं। इसके अलावा भी बहुत सारे इनके प्रॉपर्टीज होते हैं। इनमें जो इनके MOLECULES होते हैं वो काफ़ी क्लोज क्लोज अरेंज होते हैं। देखिए यहाँ पे इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस नहीं होता है, ठीक है। जबकि इनमें अगर हम बात करें तो इनके जो MOLECULES होते हैं इनमें थोड़ा-थोड़ा स्पेस आपको मिलेगा, जबकि इनमें अगर बात करें तो इनके इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस बहुत ज़्यादा आपका होता है। अब देखिए यहाँ पे इनके बीच का डिस्टेंस बहुत कम है, तो यहाँ पे इनका जो फोर्स लगेगा दो मॉलिक्यूल, दो MOLECULES के बीच में जो अट्रैक्शन फोर्स लगेगा, जिसको हम बोलते हैं इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स जो होता है, ये बहुत हाई होता है, लार्ज होता है, ठीक है, ये बहुत लार्ज होता है। इसमें थोड़ा कम होता है, सॉलिड से क्या होता है, लेस देन सॉलिड होता है, या आपको आप बोल सकते हैं कि ये लेस देन सॉलिड होता है इनका इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स, और यहाँ पे बहुत कम होता है, यानी यहाँ लिक्विड से भी इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम होता है। अगर आप एनर्जी की बात करें तो आप देखेंगे क्या कि सॉलिड के जो पास होता है उनकी एनर्जी क्या होती है, बहुत कम होता है। लिक्विड का एनर्जी सॉलिड से थोड़ा सा ज़्यादा होता है, जबकि गैसियस मॉलिक्यूल का एनर्जी बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। आप इसको कंपेयर कर सकते हैं। आप आइस ले लीजिए, ठीक है, आप वाटर ले लीजिए, ठीक है, लिक्विड फॉर्म में, और आप वाटर वेपर ले लीजिए, ठीक है, और तीनों को टच करके देखिए कि आपको कौन ज़्यादा आपके हाथ को जला सकता है, ठीक है। तो वाटर वेपर जो होता है ये ज़्यादा बर्निंग सेंसेशन देता है, ठीक है, तो इसके पास सबसे ज़्यादा एनर्जी हुआ। यहाँ पे बर्निंग सेंसेशन नहीं होता है और यहाँ भी बर्निंग सेंसेशन नहीं होता है, यानी सबसे कम एनर्जी यहाँ पे, उससे बाद थोड़ा सा ज़्यादा यहाँ पे, और सबसे ज़्यादा एनर्जी किसके पास रहेगा। इसीलिए जो ज़्यादा एनर्जी होने के चलते जो गैसियस MOLECULES होते हैं इनमें रैंडम मोशन होता है, ये रैंडम मोशन करते हैं। रैंडम मोशन का मतलब होता है कि जिस मोशन का कोई फिक्स डायरेक्शन नहीं होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, रैंडम मोशन बोलते हैं। देखिए आप इस यहाँ पे कुछ एनिमेशन से यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। ये हमारा सॉलिड स्टेट है। यहाँ पे देखिए सारे जो MOLECULES हैं बहुत क्लोज क्लोज अटैच हैं, लिक्विड स्टेट में आप देख पा रहे हैं, लिक्विड स्टेट में आप क्या देख पा रहे हैं कि MOLECULES में डिस्टेंस है। और अगर आप गैसेस स्टेट की बात करेंगे तो गैसेस स्टेट में देखिए बहुत ज़्यादा गैप है और इनकी एनर्जी बहुत ज़्यादा है, तो इनका देखिए मोशन बहुत ज़्यादा है, इनमें मोशन कम है और यहाँ पे बहुत बहुत कम के मोशन है, यहाँ पे फ्री मोशन नहीं है, ठीक है, इसको हम लोग फ्री मोशन नहीं बोलते हैं। इसमें लिमिटेड फ्री मोशन है और इसमें आपको पूरा पूरा फ्री मोशन है, इसी को हम लोग रैंडम मोशन भी बोलते हैं। तो ये ऐसा इसलिए होता है क्योंकि यहाँ पे जो MOLECULES है एक दूसरे के क्लोज क्लोज हैं, तो यहाँ अट्रैक्शन ज़्यादा है, यहाँ पे अट्रैक्शन थोड़ा सा कम है और यहाँ पे बिल्कुल अट्रैक्शन नहीं है MOLECULES के बीच में, इसलिए यहाँ पे मोशन ज़्यादा है। अब चलिए अट्रैक्शन वाले चीज़ों को हम लोग यहाँ पे अब समझते हैं कि अट्रैक्शन और डिस्टेंस में क्या डिफरेंसेज है। तो देखिए जैसे जैसे डिस्टेंस आपको बढ़ता है वैसे वैसे अट्रैक्शन भी घटता है। तो इस चीज़ को हम लोग फिर एक एनिमेशन के थ्रू चेक करते हैं। देखिए यहाँ पे आप एक एनिमेशन देख रहे हैं, इसमें धीरे धीरे मॉलिक्यूल एक दूसरे के पास आ रहा है। तो अभी देखिए ये सॉलिड स्टेट हो गया, ठीक है। अभी ये बहुत दूर दूर है, ये गैसेस स्टेट है, तो इनके बीच में इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम है। जैसे जैसे नज़दीक आ रहे हैं इनके बीच का intermolecular force of attraction increase हो रहा है और देखिए स्टेट बदल रहा है। यानी आप यहाँ पे ये बोल सकते हैं कि अगर आप पार्टिकुलर, ये पार्टिकल्स के बीच के डिस्टेंस को अगर आप घटा सकते हैं, बढ़ा सकते हैं, तो उससे स्टेट चेंज हो सकता है, ठीक है। जब पार्टिकल्स का डिस्टेंस बहुत कम हो जाएगा तो सॉलिड हो जाता है, जब बहुत दूर हो जाता है तो गैस हो जाता है, और इंटरमीडिएट होता है तो वो लिक्विड होता है। देखिए अब ये लिक्विड में बदल रहा है और अब ये सॉलिड में बदल रहा है। तो इस तरीके से जैसे जैसे आप डिस्टेंस को बढ़ा, बढ़ा रहे हैं वैसे वैसे इनके बीच का इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन घट रहा है, और जैसे जैसे इनके बीच का आप डिस्टेंस घटा रहे हैं वैसे वैसे इनके बीच का इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बढ़ रहा है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि ये फोर्स जो है, ठीक है, ये एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है, ठीक है, और इसके बढ़ने और घटने से क्या हो रहा है, स्टेट चेंज हो रहा है आपका। तो अभी हमने फिजिकल स्टेट ऑफ मैटर्स देखा। देखिए मैटर के और भी क्लासिफिकेशन है, उसको हम लोग यहाँ पे देखते हैं। तो देखिए जितने भी हमारे पास मैटर हैं, ठीक है, इस मैटर को अगर हम देखें तो इस मैटर को हम लोग टू पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, ठीक है। एक को हम लोग बोलते हैं, एक को हम लोग क्या बोलते हैं, तो एक को हम लोग बोलते हैं मिक्सचर। तो ये आपका हो गया मिक्सचर, जिसको हम लोग इम्प्योर भी बोलते हैं। और दूसरा जो है क्लासिफिकेशन, उसको हम लोग बोलते हैं प्योर सब्सटेंसेज, ठीक है। तो ये आपको बोलते हैं इसको प्योर सब्सटेंसेज। अब देखिए जो आपके प्योर सब्सटेंसेज हैं इसको हम लोग टू पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। एक को हम लोग बोलते हैं एलिमेंट्स, और एक को हम लोग बोलते हैं कंपाउंड्स। यानी एक एलिमेंट्स हो गया और दूसरा आपका क्या हो गया, कंपाउंड्स हो गया। जबकि जो हमारा मिक्सचर्स है, इस मिक्सचर्स को हम लोग टू पार्ट्स में डिवाइड करते हैं और ये टू पार्ट है हमारा, एक तो हो गया होमोलो होमोजीनियस मिक्सचर्स, ठीक है, एक हो गया होमोजीनियस मिक्सचर और एक जो हो गया उसको हम लोग बोलते हैं हेट्रोजीनियस मिक्सचर, हेटेरोजीनियस मिक्सचर, ठीक है। अब देखिए जो यहाँ पे हमारे पास एलिमेंट है, इस एलिमेंट को हम लोग कैटेगराइज करते हैं। किसी को आप मेटल्स बोल देते हैं, ठीक है, किसी को आप नॉन मेटल बोल देते हैं, तो ये आपका नॉन मेटल हो गया, ठीक है। और किसी को आप क्या बोल देते हैं, मेटलॉइड्स बोल देते हैं। तो यहाँ पे जो एलिमेंट्स है उसको भी हमने यहाँ पे क्या किया है, कैटेगराइज किया गया। और जो यहाँ पे कंपाउंड है इसको भी हमने कैटेगराइज किया है। किसी को हम लोग इनऑर्गेनिक कंपाउंड बोलते हैं, ठीक है, इनऑर्गेनिक कंपाउंड बोलते हैं, और किसी को हम लोग क्या बोलते हैं, ऑर्गेनिक कंपाउंड भी बोलते हैं। तो यहाँ हमने क्या किया कि जितने भी मैटर्स हैं उसको क्लासिफाई कर दिया। एक तो प्योर फॉर्म होता है और एक इम्प्योर फॉर्म होता है। प्योर फॉर्म में आपका एलिमेंट हो गया, कंपाउंड्स हो गया, ठीक है, जबकि इम्प्योर फॉर्म में मिक्सचर्स हो गया और मिक्सचर्स में हम लोगों के पास क्या हो गया, होमोजीनियस मिक्सचर हो गया और हेट्रोजीनियस मिक्सचर हो गया। तो आइए अब वन बाय वन करके हम इनके डिटेल्स को यहाँ पे स्टडी करते हैं। अब चलिए हम लोग स्टडी करने जा रहे हैं किसके बारे में, मिक्सचर्स के बारे में, ठीक है। तो देखिए मिक्सचर्स जो होता है ये आपका क्या है, तो ये इम्प्योर पार्ट ऑफ मैटर है, ठीक है। और मिक्सचर्स में अगर आप देखिएगा तो मिक्सचर्स में आप क्या करते हैं, यहाँ पे टू और more than two, more than two non reacting substance को मिलाते हैं। नॉन रिएक्टिंग जो सब्सटेंस होते हैं उसको हम लोग क्या करते हैं, मिलाते हैं। इस पॉइंट को याद रखिएगा कि जब भी आप मिक्सचर्स बनाते हैं तो उसमें टू या मोर देन टू सब्सटेंस होता है जो कि नॉन रिएक्टिंग होता है, और इनका जो कंपोजिशन होता है वो फिक्स नहीं होता है। कंपोजिशन जो होता है not fixed by mass, ठीक है, इनका जो कंपोजिशन होता है वो फिक्स्ड नहीं होता है बाय मास, ठीक है। तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, मिक्सचर्स आपको बोलते हैं। और देखिए जो हमारा जो मिक्सचर्स होता है इसको हम लोग सेपरेट कर पाते हैं, ठीक है। तो इसको हम लोग क्या करते हैं, इनको हम लोग सेपरेट कर पाते हैं। कैसे सेपरेट कर पाते हैं वो देख लेते हैं। हम लोग इनको सेपरेट करते हैं और सेपरेशन के लिए हम लोग क्या-क्या यूज करते हैं, तो हम लोग इसको फिल्ट्रेशन के द्वारा सेपरेट करते हैं, ठीक है। तो अगर आप इनको फिल्टर कर दीजिएगा तो ये सेपरेट हो जाते हैं। फ्रीज करके, फ्रीजिंग करके भी हम लोग इसको क्या करते हैं, सेपरेट कर लेते हैं, ठीक है। और डिस्टिलेशन के द्वारा भी हम इनको क्या कर लेते हैं, सेपरेट कर लेते हैं, डिस्टिलेशन। तो अगर इनके कंपोनेंट को हमको सेपरेट करना होता है तो हम लोग इसको ऐसे सेपरेट कर लेते हैं। और यहाँ पे एक चीज़ और याद रखना है अपने को कि जब भी आपका मिक्सचर्स का फॉर्मेशन होता है तो यहाँ पे जो एनर्जी चेंज होता है या तो नहीं होता है या तो बहुत कम होता है, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिखते हैं no energy change, no energy change, ठीक है। अगर होता भी है तो बहुत कम होता है, ये आप देख सकते हैं। अगर आप क्या करिए कि आप अपने घर में एक गिलास वाटर ले लीजिए और एक गिलास वाटर में आप शुगर को इसमें क्या करिए, डाल दीजिए, ठीक है। तो आप क्या देखेंगे, यहाँ जो एनर्जी चेंज होगा वो हमें पता नहीं चल पाता है, ठीक है। तो जब भी हम मिक्सचर्स का फॉर्मेशन करते हैं तो वहाँ पे एनर्जी जो होता है वो चेंज होता है, बहुत कम होता है या नहीं चेंज होता है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे समझ सकते हैं। और यहाँ पे अगर हम एग्जाम्पल्स की बात करते हैं तो एग्जाम्पल आप ले सकते हैं, ठीक है। जैसे सी वाटर है, सी वाटर में बहुत सारे जो होते हैं सब्सटेंस मिले होते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है, सी वाटर में आप क्या देखते हैं, एक तो वाटर होता है, ठीक है, उसके अलावा आपको वेरियस सॉल्ट होते हैं, बहुत सारे सॉल्ट्स इसमें घुले होते हैं। तो ये आपके एग्जाम्पल हैं, ठीक है। उसके अलावा आप देखिए क्रूड ऑयल, जो भी हमारा क्रूड ऑयल मिलता है उसमें भी बहुत सारे सब्सटेंस मिले होते हैं। उसके बाद देखिए हमारे पास है गन पाउडर, ठीक है, तो ये सारे जो हैं ये एग्जाम्पल हैं। उसके बाद ड्राई एयर की बात कर लेते हैं, जो हमारा एयर है ये भी हमारा मिक्सचर्स है, बहुत सारे गैस का मिक्सचर है, नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है, आर्गन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, बहुत सारे गैस हैं। तो these are examples of mixtures. अब देखिए मिक्सचर्स के टाइप्स की बात करते हैं तो मिक्सचर्स में हम लोग दो टाइप्स देखते हैं। एक तो आपका होता है होमोजीनियस मिक्सचर्स, ठीक है, तो एक हो गया होमोजीनियस मिक्सचर, और एक जो होता है, दूसरा जो होता है वो होता है हेट्रोजीनियस मिक्सचर, ठीक है। तो यहाँ टू टाइप्स के मिक्सचर्स को हमको देखना है। देखिए होमोजीनियस मिक्सचर्स <clears throat> में क्या होता है इसको समझते हैं। देखिए यहाँ पे वन फेज सिस्टम मिलता है। कैसा फेज सिस्टम मिलता है? वन फेज सिस्टम मिलता है, ठीक है। और यहाँ पे आपको टू या more than two phase system मिलता है, टू और more than two, more than two phase system, ठीक है। इसका क्या मतलब हुआ? देखिए इसका यह मतलब हुआ कि अगर आप कोई सॉल्यूशन बनाते हैं, जैसे मान लीजिए कि मैं वाटर को, ठीक है, और सॉल्ट को, ठीक है, मिक्स कर रहा हूँ, तो देखिए यहाँ पे आप क्या देख रहे हैं, वाटर जो है ये लिक्विड है, ठीक है, और सॉल्ट जो है ये क्या है, सॉलिड है। इन दोनों को अगर आप मिला देते हैं और आपके पास एक सिस्टम मिलता है, एक जो सॉल्यूशन मिलता है, अगर उसमें आप देखते हैं तो उसका जो फेज होता है वो फेज कैसा होता है, लिक्विड होता है, ठीक है। तो आपने क्या देखा, दो अलग-अलग फेज को आपने मिलाया और मिलाने के बाद आप देख रहे हैं कि वन फेज हो गया, यानी सॉल्ट भी अपने आप को लिक्विड में बन-, बदल दिया। तो ऐसे सिस्टम को हम लोग बोलते हैं होमोजीनियस सिस्टम, ठीक है, या होमोजीनियस मिक्सचर्स। लेकिन अगर मान लीजिए कि आप यहाँ पे क्या मिला रहे हैं, आप यहाँ पे मिला रहे हैं सॉल्ट मिला रहे हैं, और आप यहाँ पे क्या मिला रहे हैं, सैंड मिला रहे हैं, ठीक है, और यहाँ पे आप ये नहीं करिए, हम यहाँ पे क्या मिला रहे हैं, तो यहाँ पे हम लोग मान लेते हैं कि वाटर मिला रहे हैं और सैंड मिला रहे हैं, वाटर मिला रहे हैं और सैंड मिला रहे हैं। अब देखिए आप क्या देख रहे हैं कि वाटर जो है वो लिक्विड है और सैंड जो है वो सॉलिड है। तो जब ये दोनों मिलते हैं तो देखिएगा जो भी आपके पास मिक्सचर्स मिलता है उसमें सैंड भी आपको दिखेगा और उसमें वाटर भी दिखेगा। यानी यहाँ पे आपको कितना फेज दिख रहा है, तो यहाँ पे टू फेज दिख रहा है, एक तो लिक्विड फेज भी दिख रहा है और एक आपका सॉलिड फेज भी दिख रहा है। तो इस तरीके से हम लोग यहाँ पे बोलते हैं कि यहाँ पे जो फ़ेज़ है वो वन फ़ेज़ सिस्टम नहीं है, तो इसलिए हम इसको हेट्रोजीनियस बोलते हैं। नेक्स्ट जो अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे अगर आप देखिएगा तो यहाँ पे जो कंपोजिशन होता है वो यूनिफॉर्म होता है। कंपोजिशन जो होता है मतलब यहाँ पे जब भी आप इनके कंपोनेंट्स के कंपोजिशंस की बात देखिएगा तो वो होता है यूनिफॉर्म, ठीक है। और यहाँ पे जो कंपोजिशन होता है वो यूनिफॉर्म नहीं होता है। कंपोजिशन जो होता है वो नॉट यूनिफॉर्म, नॉट यूनिफॉर्म. इसका क्या मतलब होता है समझते हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए आपने वाटर और सॉल्ट का एक सॉल्यूशन बनाया और आपने क्या किया, कहीं से भी मान लीजिए पूरा आपका सॉल्यूशन है, इसमें से कहीं से भी एक ड्रॉप ऑफ सॉल्यूशन आपने निकाल लिया और उसको आपने टेस्ट कर लिया, ठीक है। तो आप देखेंगे क्या कि इस ड्रॉप में जो टेस्ट है वो पूरे होल ग्लास का भी टेस्ट वही है, यानी आप बोल सकते हैं कि वन ड्रॉप में जो कंसंट्रेशन होगा सॉल्ट का वो पूरे ग्लास में एक ही तरीके से क्या है, डिस्ट्रीब्यूटेड है। तो इसी को हम बोलते हैं यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है। जबकि यहाँ पे ऐसा नहीं होता है। तो ये आपका क्या हो गया, होमोजीनियस मिक्सचर और हेट्रोजीनियस मिक्सचर। अब चलिए अब हम लोग सेकंड पार्ट को डिस्कस करने जा रहे हैं, जिसमें हमने बात किया था प्योर सब्सटेंस का, और प्योर में हमने सबसे पहले जो डिस्कस किया था वो किया था एलिमेंट्स, ठीक है। तो देखिए एलिमेंट्स जो होता है, एलिमेंट्स क्या होता है, प्योर मैटर होता है, ठीक है। और इनमें अगर आप देखिएगा तो जो एलिमेंट होगा उसमें एक ही तरीके के आपको क्या होगा, पार्टिकल्स मिलेंगे। यहाँ कोई भी एलिमेंट देखिएगा उसमें हमेशा वन टाइप ऑफ ATOMS ही मिलेंगे, वन टाइप्स ऑफ एटम, ठीक है। कैसे, अगर मैं हाइड्रोजन एलिमेंट की बात करूँ तो हाइड्रोजन एलिमेंट में सिर्फ और सिर्फ क्या मिलेगा, हाइड्रोजन एटम से ही मिलेगा, ठीक है। कोई दूसरा ATOMS यहाँ पे आपको नहीं मिलने वाला है, तो ये बात याद रखिएगा। नाइट्रोजन की अगर आप बात करते हैं तो उसमें सिर्फ नाइट्रोजन ही आपको एटम मिलने वाला है, कोई दूसरा एटम नहीं मिलने वाला है। तो कोई भी एलिमेंट जो होता है वो एक ही टाइप के एटम से क्या होता है, बना होता है, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, एलिमेंट्स आपको बोलते हैं। नेक्स्ट जो हम बात करते हैं, अच्छा यहाँ पे आप किसी भी मेथड से हाइड्रोजन को, किसी भी केमिकल मेथड से आप हाइड्रोजन को क्या कर सकते हैं, नाइट्रोजन में नहीं बदल सकते हैं, ठीक है। यानी किसी भी केमिकल मेथड के थ्रू हम लोग किसी वन एलिमेंट को दूसरे एलिमेंट में नहीं बदल सकते हैं, तो ये भी पॉइंट आपको यहाँ पे याद रखना पड़ेगा। और एग्जाम्पल के लिए मैं बता दिया कि आपके पास हाइड्रोजन एलिमेंट है, नाइट्रोजन एलिमेंट है, सोडियम एलिमेंट है, तो इस तरीके से आप यहाँ पे कर सकते हैं। नेक्स्ट जो है यहाँ पे अगर हम इसके टाइप्स की बात करते हैं तो इनके टाइप्स में आप क्या देखते हैं, मेटल्स होते हैं, ठीक है, नॉन मेटल्स होते हैं, नॉन मेटल्स होते हैं, और आपको क्या होते हैं, मेटलॉइड्स होते हैं, मेटलॉइड्स होते हैं। तो अब देखिए मेटल, नॉन मेटल और मेटलॉइड्स को इनके प्रॉपर्टीज के बेसिस पे हम लोग क्या करते हैं, इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं। जैसे कि हम बोलते हैं कि मेटल में चमक होती है, ठीक है, नॉन मेटल में चमक नहीं होती है, यानी लस्ट्रस होता है, ये लस्ट्रस नहीं होता है, ठीक है। उसी तरीके से हम यहाँ पे बोलते हैं ये कंडक्टर होता है, ये बैड कंडक्टर होता है। मेटलॉइड जो होता है इनमें मेटल के भी कुछ कैरेक्टर्स आपको मिलते हैं और किसके, आपको नॉन मेटल के भी कुछ कैरेक्टर मिलते हैं। तो इसको हम लोग डिटेल्स में पढ़ेंगे जब हम लोग पीरियोडिक टेबल को देखेंगे। अब हम लोग एक्सप्लेन करने जा रहे हैं और वो एक्सप्लेन करने जा रहे हैं कंपाउंड को, ठीक है। तो देखिए कंपाउंड्स क्या होता है और इसको आप कैसे पहचानिएगा, ठीक है। तो देखिए कंपाउंड्स का जो फॉर्मेशन होता है वो कैसे होता है, तो ये केमिकल चेंज के द्वारा होता है। यानी कोई भी अगर केमिकल चेंज होता है तो उससे जिस सब्सटेंस का, जिस मैटर का फॉर्मेशन होता है उसी को हम लोग कंपाउंड बोलते हैं। यानी केमिकल रिएक्शंस के द्वारा ही इसका फॉर्मेशन होता है। इनका जो कंपोजिशन होता है वो फिक्स्ड होता है। इनका जो कंपोजिशन होता है वो क्या होता है जी, यहाँ कंपोजिशन जो होता है वो फिक्स्ड होता है बाय मास। कहने का क्या मतलब हुआ कि अगर आप वाटर ले रहे हैं, एच टू ओ बना रहे हैं, तो एच टू ओ में हमेशा आप देखिएगा कि टू ग्राम हाइड्रोजन होगा और सिक्सटीन ग्राम क्या होगा, ऑक्सीजन होगा, और दोनों का रेशियो लीजिएगा तो बाय मास रेशियो इसमें टू से डिवाइड कर दीजिए और इसमें भी टू से डिवाइड कर दीजिए तो वन is to eight होगा। तो इस तरीके से एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, एच टू ओ है, सी ओ टू है, ठीक है, सी एच फोर है। तो इस तरीके के जितने भी आपको फॉर्मूले मिलते हैं ये सारे फॉर्मूले जो हैं ये क्या हैं, ये सब कंपाउंड्स हैं और कंपाउंड्स का फॉर्मेशन केमिकल चेंज के द्वारा होता है। अब देखिए कंपाउंड्स में भी हमने क्या बोला कि कंपाउंड्स टू टाइप्स के होते हैं। एक होता है ऑर्गेनिक कंपाउंड्स, ठीक है, ऑर्गेनिक कंपाउंड्स, और जो सेकंड होता है वो आपका होता है इनऑर्गेनिक कंपाउंड, इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स।
तो अब आप यहाँ पे क्या देख रहे हैं, देखिए जब भी आप ऑर्गेनिक कंपाउंड्स की बात करेंगे तो यहाँ पे बहुत कम एलिमेंट्स पार्टिसिपेट करते हैं, जैसे कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन और सल्फर, फास्फोरस और हेलोजन, जबकि यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा एलिमेंट्स पार्टिसिपेट करते हैं। अगर इनकी बात करते हैं तो ये कोवेलेंट नेचर के होते हैं, ठीक है, ये कैसे होते हैं, कोवेलेंट होते हैं, जबकि ये कैसे होते हैं, आयोनिक नेचर के होते हैं, ये आयनिक कंपाउंड होते हैं। तो इस तरीके से आप देखिएगा कि, अ, नेचर में हम लोग देखते हैं कि जो कार्बन के ज़्यादातर कंपाउंड होते हैं उसको हम लोग ऑर्गेनिक कंपाउंड बोलते हैं, बाकी रेस्ट जो कंपाउंड्स होते हैं उसको हम लोग इनऑर्गेनिक कंपाउंड के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो इसको भी हम लोग पढ़ेंगे जब हम ऑर्गेनिक कंपाउंड डिस्कस करेंगे तो वहाँ इसके बारे में हम लोग डिटेल्स में स्टडी करेंगे। तो इस तरीके से हमने bridgecourse के सेकेंड लेक्चर्स में हमने आज एक्सप्लेन कर लिया मैटर्स क्या होता है, ठीक है, और मैटर्स के क्लासिफिकेशन को देख लिया, और इसमें हमने फिजिकल स्टेट के बेसिस पे भी देखा और प्योर और इम्प्योर के बेसिस पे भी देखा। नेक्स्ट चैप्टर में हम लोग ATOMS और MOLECULES के बारे में स्टडी करेंगे।